Welcome to Bhai Ki Padhai subscriber, और जिन्होंने नहीं किया वो कर दो।
कर दिया, चल पढ़ा।
तो दोस्तों, आज की मूवी का नाम है Vegyanic Chetna Ke Vahak chandershekhar vaynkat raman, और इसके डायरेक्टर यानी कि लेखक हैं धीरंजन मालवे। और रास्ते में दो इंटरवल पड़ेंगे, तो चलिए chapter की शुरुआत करते हैं। पेड़ से सेब गिरते हुए तो लोग सदियों से देख रहे हैं, सब उठा के खा लिया करते थे। बस एक न्यूटन था जिसने इसके पीछे छिपे कारण को ढूंढने में अपनी पूरी जिंदगी बर्बाद कर दी। और तुम न्यूटन की बर्बादी का सबूत अपनी साइंस बुक में देख सकते हो, chapter 10 ग्रेविटेशन। और साइंस बुक में एक chapter बढ़ाने के लिए मैं न्यूटन को दिल से बद्दुआ देता हूँ। अब आ जाते हैं इस स्टोरी के हीरो पर, cv raman. मुझे अफसोस है इस बात का कि उन्हें कोई हीरोइन नहीं मिली। कोई नहीं। हाँ, तो उन्होंने क्या पता लगाया कि हमें समुद्र का रंग नीला क्यों दिखता है। बात 1921 की है। raman समुद्री यात्रा पर थे। ये वेला इंसान पूरे दिन जहाज से नीले समुद्र को देखता रहता था। और मैं बता दूं, raman प्रकृति प्रेमी भी थे, यानी नेचर लविंग। वह प्रकृति प्रेमी के अलावा जिज्ञासु वैज्ञानिक भी थे। तो नीला समुद्र देखकर उनके दिमाग में दो सवाल उठे कि समुद्र का रंग नीला क्यों होता है, और दूसरा कि कोई और रंग क्यों नहीं होता। इसका साइंटिफिक रीज़न निकालते ही raman वर्ल्ड फेमस हो गए। इस chapter में उनके इस जीवन के सफ़र के बारे में बताया गया है। तो शुरू करते हैं। उनका जन्म 7 नवंबर 1888 में तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली नगर में हुआ था। इनके पिता विशाखापट्टनम में गणित और भौतिकी के teacher थे। और मैं उन अंग्रेज़ के बच्चों को बता दूं कि गणित मैथ्स को कहते हैं और भौतिकी फिजिक्स को। ये वही दो सब्जेक्ट्स हैं जिन्होंने मेरी नींद हराम कर रखी है। इन्हीं सब्जेक्ट से raman वर्ल्ड फेमस हुए हैं, जिसकी सशक्त नींव उनके पिता ने तैयार की थी। उन्होंने अपने कॉलेज की पढ़ाई एबीएन कॉलेज तिरुचिरापल्ली और फिर प्रेसिडेंसी कॉलेज मद्रास से की थी। कॉलेज में उन्होंने शोध कार्यों में दिलचस्पी लेना शुरू कर दिया था, मतलब रिसर्च वर्क में इंटरेस्ट आ गया था। लगता है वो बॉयज़ कॉलेज में पढ़ते थे, इसीलिए उनका मन पढ़ाई में लगा। उनकी पहली रिसर्च वर्क फिलोसॉफिकल मैगजीन में प्रकाशित हुई, मतलब पब्लिश हुई। वह अपना पूरा जीवन शोध कार्यों को समर्पित करना चाहते थे, पर उस टाइम पर रिसर्च वर्क को करियर बनाने की कोई व्यवस्था नहीं थी। तो वह भी सरकारी नौकरी को ढूंढने में लग गए। उन्हें भारत सरकार के वित्त मंत्रालय में नौकरी मिल गई। उनकी तैनाती कलकत्ता में हुई। तो दोस्तों, बाकी मूवी पहले इंटरवल के बाद कंटिन्यू करेंगे।